हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari success ke में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग History honours third semester major paper 4 के एक महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इस प्रश्न में होगा मौर्यकालीन पुरातात्विक स्रोत। दोस्तों, पूरा डिटेल्स में समझेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा का पूरा ये जो टॉपिक है एक बार में आपको समझ में आ जाएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले समझिए ये स्रोत क्या होता है, ठीक ना। दोस्तों, आज से बहुत सालों पहले कोई एक साम्राज्य रहा होगा, इसके बारे में तो हम लोग को कौन बताएगा, ठीक है। तो इसके बारे में दो तरह के स्रोत हमको, हम लोग को जानकारी देता है। एक होता है साहित्यिक स्रोत, जिसमें कोई लिखित एविडेंस हो, यानी उसमें पुस्तक हो सकते हैं, किसी का ग्रंथ हो सकते हैं, इस तरह का जो स्रोत है इसे हम लोग साहित्यिक स्रोत कहेंगे। और एक होता है दोस्तों पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत में क्या होता है, पुरातात्विक स्रोत में दोस्तों एविडेंस होता है, कोई भी लिखित चीज़ नहीं होता है, ठीक ना। चाहे वो कुछ भी सामान हो, लेकिन उस टाइम पीरियड का वो सामान होगा, जिसमें मुद्राएं आते हैं, फिर आपका बहुत सारे अभिलेख आता है, शिलालेख आता है, ठीक ना, और भी कई तरह कई सारे चीज़ आते हैं पुरातात्विक स्रोत में। तो आज हम लोग जो मौर्यकालीन स्रोत पढ़ेंगे, उस स्रोत में आज हम लोग पुरातात्विक स्रोत को पढ़ेंगे, यानी एविडेंस वाला पार्ट। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग साहित्यिक स्रोत को पढ़ेंगे। दोनों जो स्रोत है ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक ना। तो दोनों वीडियो जरूर देखिएगा। आज हम लोग कवर कर लेते हैं पहले पुरातात्विक स्रोत, उसके बाद हम लोग साहित्यिक स्रोत को देखेंगे। तो दोस्तों चलिए ध्यान से देखिएगा। सवाल रहेगा मौर्यकालीन पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन करें, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको परिचय देना होगा। कोई भी आंसर आप ऐसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते हैं, ठीक ना, क्योंकि आप लोग ऑनर्स के विद्यार्थी हैं, इसलिए उस टॉपिक के बारे में आप लोग को थोड़ा बहुत परिचय देना होगा, जिसे हम लोग इंट्रोडक्शन कहते हैं, ठीक ना। तो इंट्रोडक्शन कैसे लिखेंगे ध्यान से सुनिएगा। मौर्य काल, मौर्य काल 322 ईसा पूर्व से लेकर के 185 ईसा पूर्व तक था, यानी ये जो मौर्य काल था इसका टाइम पीरियड था 322 ईसा पूर्व से लेकर के तीन एक सौ पचासी ईसा पूर्व। तो कई लोगों को इसमें ही कंफ्यूजन हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पहले ये टॉपिक समझा देता हूँ, ईसा पूर्व और ईस्वी का। दोस्तों आप लोग ऐसा समझिए, कोई टाइम ऐसा रहा होगा जो जीरो जीरो था, ठीक ना।
दोस्तों जीरो जीरो के बाद जब स्टार्ट हुआ है, एक दो तीन चार ऐसे हुआ, और ये दोस्तों वर्तमान में 2000 हम लोग का अभी 24 चल रहा है, ठीक ना। और इसको दोस्तों कहते हैं हम लोग ईस्वी, ठीक ना। और ये ईस्वी एक से स्टार्ट हुआ है और माना जाता है दोस्तों ये, ये जो जीरो जीरो काल था ये ईसा मसीह का जन्म हुआ था इस टाइम, है ना। तो ये जो ईसा मसीह के जन्म के बाद वाला को कहते हैं दोस्तों बीसी, ठीक है, सॉरी दोस्तों एडी, एडी कहा जाता है ईसा मसीह के जन्म के बाद जो अभी हम लोग का चल रहा है, ठीक ना। दोस्तों इससे पहले क्या हुआ करता था, इससे पहले एक फिक्स टाइम था। कैसे टाइम, मान लीजिए दस हज़ार, ठीक ना। अब दस हज़ार से रिवर्स आता था नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे साल, नौ हज़ार नौ सौ अंठानवे साल, यानी बैक आता था। और वो साल आते आते बहुत साल से आते आते दोस्तों ये उन्नीस तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से लेकर के एक हज़ार सॉरी दोस्तों एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक आया था। तो ये जो टाइमिंग था ये था मौर्य काल का टाइमिंग। आई होप ये जो डेट से संबंधित जो आपका डाउट था ये क्लियर हो। चलिए दोस्तों इसके बाद टॉपिक को समझते हैं। ये, ये जो डेट से संबंधित जो भी स्टूडेंट को डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। जो ईसा पूर्व होता है वो पहले वाला टाइम पीरियड होता है और ईस्वी जो होता है वो अभी जो वर्तमान में चल रहा है वो टाइमिंग है, ठीक ना। तो आगे देखते हैं हम लोग मौर्य काल का टाइम पीरियड को देख लिए हैं। भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण युग था, यानी ये जो मौर्य काल था ये भारतीय इतिहास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण काल था, क्योंकि मौर्य काल में दोस्तों संपूर्ण भारतवर्ष एक था, ठीक है, जिसे सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य और उनके पोते अशोक के शासनकाल के लिए जाना जाता है। यानी मौर्य काल को चंद्रगुप्त मौर्य जो उनके संस्थापक थे और उनके पोते अशोक के लिए ये शासन, ये जो वंश है उसके लिए जाना जाता है। इस काल में भारतीय समाज, संस्कृति, राजनीतिक और आर्थिक अवस्था पर गहरा प्रभाव डाला। यानी ये जो वंश था इस वंश ने भारतीय समाज, संस्कृति, राजनीति और अर्थव्यवस्था में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। मौर्यकालीन स्रोतों के अध्ययन हमें इस समय के जीवन, विचारधारा और मान्यताओं को समझा समझने में मदद करता है, जिसमें शिलालेख, दोस्तों शिलालेख क्या होता है, बड़ा-बड़ा पत्थर हुआ करता था, ठीक ना, और पत्थर के ऊपर ही लिखा रहता है, उसे कहते हैं शिलालेख, ठीक ना।
उसके बाद स्तूप, सिक्के, औद्योगिक अवशेष और साहित्यिक ग्रंथ शामिल है। ये स्रोत न केवल ऐतिहासिक तथ्यों को उजागर करता है, यानी उस टाइम पीरियड को बताता है, बल्कि उस समय के राजनीतिक संरचना और धार्मिक विविधताओं को भी दर्शाता है। यानी ये जो जितने भी स्रोत है, इस स्रोत से हम लोग को उनके सामाजिक व्यवस्था कैसा है, उसके साथ साथ उनके धार्मिक स्थिति को भी बताता है। इस प्रकार मौर्य मौर्यकालीन स्रोतों के अध्ययन भारतीय पुरातात्विक और इतिहास के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण कदम है, जो हम प्राचीन भारतीय की गहराई को जानने का अवसर प्रदान करता है। यानी इनके जो एविडेंस है, इससे हम लोग को प्राचीन काल के बहुत सारे चीज़ों को बारीकियों में से समझने में मदद मिलता है। तो एक एक ठो चीज़ को हम लोग समझते हैं कि क्या क्या एविडेंस है। एविडेंस के रूप में दोस्तों पहला है अशोक का शिलालेख। दोस्तों अशोक ने अपने टाइम पीरियड पे बहुत सारे शिलालेख, अभिलेख, स्तंभ लेख, बहुत चीज़ का निर्माण करवाया। उसमें उन्होंने बहुत सारे चीज़ के जानकारी दिया है जो कई जगह पे दोस्तों मिला है, ठीक ना। मौर्य काल के सबसे प्रमुख पुरातात्विक स्रोत अशोक के शिलालेख है। सम्राट अशोक ने अपने शासनकाल में विभिन्न स्थानों पर धर्म, नैतिक और समाज सुधार के संदेश अंकित किया है। यानी दोस्तों जब 261 ईसा पूर्व में मौर्य मौर्य शासक अशोक ने कलिंग का युद्ध किया था, उसके बाद उन्होंने युद्ध ना उठाने मतलब शस्त्र ना उठाने का प्रतिज्ञा लिया था, ठीक ना। और उस टाइम पूरा वो धार्मिक हो गए थे, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ धार्मिक कार्य किए, ठीक ना। तो वो उनके शिलालेखों से दोस्तों उनका शस्त्र शस्त्र त्याग, उनका जो विचारधारा में परिवर्तन हुआ है, सभी चीज़ को देखने को मिलता है, ठीक ना। शिलालेख, ये शिलालेख ना केवल राजनीतिक धार्मिक विचार विचारों का संरचना करता है, संचार करता है, बल्कि उस समय की भाषाई और सांस्कृतिक विविधता को भी दर्शाता है। जैसे उड़ीसा में गांधार और लोरिया नंदगांव की शिलालेख, यानी बहुत सारे शिलालेख है, इसमें आप लोग को दो चार बताया गया है। उड़ीसा, गांधार, लोरिया, नंदगांव, यहाँ के जो शिलालेख है, इससे हम लोग को उनके भाषा, उनके सामाजिक जीवन, उनका संस्कृति, धार्मिक व्यवस्था, सब कुछ के बारे में जानकारी मिलता है, ठीक ना। नेक्स्ट दोस्तों स्तूप, स्तूप, स्तूप क्या है दोस्तों समझिए पहले। मौर्य काल में बौद्ध धर्म का प्रसार हुआ। दोस्तों मौर्य जो काल था यानी शासन काल, जो लोग मौर्य लोग शासन करते थे, उस टाइम पे जो बौद्ध धर्म था वो पीक पोजीशन पे था, ठीक ना। समाज में बौद्ध धर्म, जैन धर्म दोनों ही धर्म थे, लेकिन जो अशोक थे उसके टाइम पे बौद्ध धर्म बहुत आगे बढ़ चुके थे, क्योंकि अशोक ने बौद्ध धर्म को बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार कराया और अशोक ने बहुत सारे स्तूपों का भी निर्माण करवाया, ठीक ना, जिसके फलस्वरूप कई स्तूप और का निर्माण हुआ। सारनाथ का धमक स्तूप और बौद्ध गया का महाबोधि स्तूप इस काल के महत्वपूर्ण उदाहरण है। यह स्तूप न केवल धार्मिक महत्व रखते हैं बल्कि स्थापित कला और बौद्ध शिक्षाओं का भी प्रचारक है। तो दोस्तों क्या है, जो स्तूप बनाया है अशोक ने, उससे क्या पता चला कि उस टाइम पीरियड में जो बौद्ध धर्म थे उसका क्या पोजीशन था, वो बौद्ध धर्म वो लोग मानने वाले थे। तो उससे क्या पता चला कि वो जो राजा थे वो बौद्ध धर्म को मानते थे, बौद्ध धर्म में क्या-क्या चीज़ थे, समाज में क्या सभी को मानना जरूरी था। तो इससे हम उन लोगों का धार्मिक विचारधारा को जाने। उसके बाद बौद्ध धर्म का क्या शिक्षा दिया गया कि बौद्ध धर्म में कौन-कौन सा नियम कानून बताया गया, सभी चीज़ को बारीकियों से लिखा गया। तो इससे उनका धार्मिक के साथ-साथ उनके स्थापित कला, उनका जो बनाने का डिज़ाइन है, डिज़ाइन से भी पता चलता है कि उस टाइम पे टेक्नोलॉजी ना होते हुए भी उन लोगों ने इतना अच्छा स्तूप का निर्माण करवाया। तो बहुत सारे चीज़ इन एविडेंस से पता चलता है कि उस टाइम पीरियड में उनका धार्मिक जीवन कैसा था, स्थापित कला कैसा था, बौद्ध शिक्षा कैसा था, ठीक ना। और नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों सांस्कृतिक अवशेष। मौर्य काल की सांस्कृतिक स्थिति को समझने के लिए विभिन्न मिट्टी के बर्तन, सिक्के और अन्य कलात्मक वस्तुएं महत्वपूर्ण हैं। यह वस्तुएं न केवल दैनिक जीवन के बारे में जानकारी देते हैं। तो, तो मिट्टी के बर्तन से क्या जा-, जानकारी मिलेगा, ठीक है, तो मिट्टी के बर्तन से ये जानकारी मिलेगा कि उस टाइम पीरियड में मतलब अधिकतर लोग जो जनता थे वो लोग मिट्टी का बर्तन का प्रयोग करते थे। हो सकता है कि उस टाइम पीरियड में उतना सारा धातु का आविष्कार ना हुआ हो, ठीक ना, या फिर उनके प्रजा मतलब उत, उत, उतना अच्छा सक, उतना सक्षम ना हो कि वो लोग धातु के बर्तन का प्रयोग करें। तो तरह तरह का बहुत सारे चीज़ हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक ना। बल्कि उस समय की तकनीकी उन्नति और व्यापारिक गतिविधियों का भी संकेत करता है। दोस्तों मुद्रा से कैसे पता चलेगा? मुद्रा मतलब कॉइन, ठीक है। कोई टाइम पीरियड का अगर सोने का सिक्का मिलेगा तो सोने का सिक्के से क्या पता चलेगा कि उस टाइम पीरियड में उस धातु का प्रयोग होता था, मतलब सब कुछ चीज़ के बारे में पता चला। वो धातु का आविष्कार हो चुका था, वो धातु का प्रयोग कर रहा है, मतलब उन वहाँ का जो प्रजा थे वो बहुत ही ज़्यादा सक्षम थे, मतलब उन लोगों का धन दौलत का कोई कमी नहीं था। तरह तरह का मतलब चीज़ पता चलता है। तो ये जो सांस्कृतिक अवशेष है उससे उन लोगों का दिनचर्या और उनके सामाजिक व्यवस्था का भी पता चला है, ठीक ना। नेक्स्ट दोस्तों कृषि और औद्योगिक विकास।
इस काल में कृषि और उद्योग का विकास हुआ। विभिन्न स्थलों पे मिले कृषि उपकरण और औद्योगिक अवशेष यह दर्शाता है कृषि व्यवस्था कितनी विकसित था। दोस्तों आप लोग खुद सोचिए, अभी हम लोग खेती किसमें होता है ज़्यादातर, अभी हम लोग ट्रैक्टर से करते हैं, लेकिन उस टाइम पीरियड का अगर कोई हल हम लोग को मिल जाए तो इससे हम लोग को क्या पता चलेगा कि उस टाइम पे वो लोग खेती भी करता होगा, खेती हल से होता था, हल का डिजाइन से पता चल जाता जाएगा कि क्या वो मतलब बैल से खेती होता था या फिर इंसान द्वारा खींचा जाता था। तरह तरह का चीज़ सामने आएगा वो जो कृषि सामग्री से ही, ठीक है। चावल, गेहूं, फल, सब्जी के प्रमाण मिले हैं जो इस काल की आर्थिक स्थिति को उजागर करते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट दोस्तों वास्तुकला। वास्तुकला में मतलब जो जो वो लोग चीज़ का निर्माण करवाया और निर्माण से पता चलेगा कि उन लोगों का मन कैसा था। आप लोग खुद सोचिए, ज़्यादा अगर मंदिर बनाया होगा तो उन लोगों का क्या है मन, वो लोग का मन बहुत अच्छा हुआ होगा, ठीक ना, ताकि इसीलिए वो लोग मंदिर बनाया। अगर मस्जिद बनाया होता तो उन लोगों का मतलब मानना है कि उन लोगों का वो जो धार्मिक रुचि है वो अलग धर्म के ऊपर ज़्यादा था, या फिर कुछ चीज़ का निर्माण नहीं कराया, खाली बिल्डिंग ही बनाया, तो इन लोगों इसका मतलब ये है कि उन लोगों का धर्म के प्रति उतना ज़्यादा रुचि नहीं हुआ होगा। तो बहुत सारे वास्तुकला भी देखने को मिले। मौर्य काल की वास्तुकला भी उल्लेखनीय है। मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक ने अनेक महलों, किलों और अन्य भवनों का निर्माण कराया। ये संरचनाएं मौर्य वास्तुकला की विशेषताओं को दर्शाता है, जो जैसे कि स्तंभों की सजावट, यानी जो स्तंभ बनाए हैं, जो पिलर है, वो पिलर में डिजाइन, ठीक ना, लकड़ी और पत्थरों का उपयोग और विभिन्न संस्कृति का प्रतीक का समावेश। मतलब क्या है, वो लोग जो लोग वो लोग जो पिलर बनाते थे ना, वो पिलर के ऊपर तरह तरह का डिजाइन बनाते थे। पिलर का जो डिजाइन होता था वो, वो बहुत कुछ संस्कृति को दर्शाता। यहाँ पर हाथी बना दिया जाता था, यहाँ पर ऊँट बना दिया जाता था, और भी कई तरह के वस्तुओं का बना निर्माण होता था। यहाँ पर कोई राजा बना दिया, राजा हाथी के ऊपर बैठा हुआ है। इससे क्या पता चलता है कि उनका संस्कृति को दिखाता है वो लोग, है ना, जो पिलर था। उसके बाद दोस्तों है सिक्का। तो सिक्के के बारे में मैंने मैंने पहले ही बता दिया कि सिक्के से ही पता चलता है कि वो धातु का आविष्कार हुआ था कि नहीं, उनके प्रजा कैसा था, उनका आर्थिक स्थिति कैसा था। कई कई इस मतलब वंश में दोस्तों देखा गया है कि वो लोग टीन का भी सिक्के के रूप में प्रयोग करता था। तो टीन के रूप में अगर कोई सिक्के का प्रयोग करता था, इसका मतलब ये है कि वो जो समाज था उतना ज़्यादा विकसित नहीं था, उन लोग का पास सोने का भंडार नहीं था। सोने के बारे में हो सकता है कि उन लोग का परिचित नहीं हो, वो जगह में सोने का मतलब उत्पादन नहीं होता होगा।
ठीक ना। तो बहुत सारी चीज़ देखने को मिलता है। मौर्य काल के सिक्के भी एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्रोत है, एविडेंस है, ठीक है। इन सिक्कों पर विभिन्न प्रतीक, प्रतीक मतलब डिजाइन, और ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि ये जो, जो कॉइन मिला है, कॉइन के ऊपर क्या बना हुआ है। कॉइन के ऊपर मान लीजिए दोस्तों कि अगर कॉइन के ऊपर, मैं ऐसे एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, कॉइन के ऊपर अगर ए बी सी लिखा रहे तो इससे आप लोगों को क्या पता चलेगा? इससे ये पता चलता है कि उन लोगों के टाइम में वो लोग भी जरूर इंग्लिश पढ़ा होगा, ठीक ना। या फिर कॉइन में अगर कोई देवी देवताओं का फोटो अगर बना हुआ हो तो इससे पता चलेगा कि वो जो शासक था वो, वो हिंदू धर्म को मानने वाला था। या फिर कॉइन में अगर सात सौ छियासी लिखा हो तो वो लोग हो सकता है कि वो लोग मुस्लिम धर्म के थे। तो बहुत सारे चीज़ देखने को दोस्तों सिक्के से भी पता चलता है। चित्र होते हैं उसमें क्या-क्या लिखा जाता है, इससे ये भी पता चलता है कि बहुत सारे जगह में ऐसा हुआ है कि राजा अपना टाइम पीरियड को लिख देता था, तो इससे ये कॉइन से ही पता चल जाएगा कि ये जो कॉइन है ये कब का है। और मान लीजिए दोस्तों, मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ, ये मेरा डेट ऑफ बर्थ लिख दिए हैं, ठीक ना, और ये मैं कब से राज किया हूँ, मैं एग्जाम्पल के लिए मैं बता दे रहा हूँ, आप लोग को अच्छा तरह से समझ में आ जाएगा। मान के चलिए मैं 2024 से अभी चल रहा है और 2028 तक मैं अपने प्रदेश का राजा बना हूँ, तो ये डेट मैं लिख दिया हूँ। उसके बाद मैं अपना नाम भी लिख देता हूँ, तो इससे क्या पता चलेगा ये जो कॉइन था ये इसका है और इस टाइम पीरियड तक वो शासन किया होगा। और भी बहुत सारी चीज़ लिख दिया जाता था, उससे राजा का भी पता चल जाता था, वो कब शासन किया था वो भी पता चल जाता था। तो तरह तरह का चीज़ जो सिक्के होते हैं, सिक्के के ऊपर का डिजाइन से ही पता चल जाता था, जो उस समय के आर्थिक स्थिति, मतलब कॉइन कैसा है, किस धातु का है, और व्यापारिक संबंध को भी दर्शाते हैं। व्यापारिक संबंध कैसे दर्शाएगा दोस्तों, समझिएगा। मान लीजिए यहाँ पर मैं एक कॉइन बनाया हूँ, कॉइन का नाम दे दिया हूँ ए प्लस, ठीक ना, और मैं किसी से कोई चीज़ खरीदा हूँ, ये मान के चलिए ये मेरा देश है, मेरा देश है बी और ये एक दूसरा देश है सी। तो मैं जब व्यापार करूँगा सी वालों के साथ तो मैं क्या दूंगा, मैं अपना ही कॉइन दूंगा। तो एक कॉइन जब मैं इन सी देश को दिया हूँ और अगर सी देश में भी कुछ मात्रा में अगर ए प्लस कॉइन मिल जाए तो इससे क्या पता चलेगा, इससे पता ये चलेगा कि बी देश का संबंध सी देश के साथ रहा होगा। संबंध किस प्रकार रहा होगा, कोई व्यापारिक ट्रांजैक्शन होता था, ठीक ना। तो इससे क्या होता है, इससे बहुत सारे सिक्के सबसे ज़्यादा मेन एविडेंस है। सिक्के से उन लोगों का आर्थिक स्थिति, उनका धार्मिक स्थिति, उनका टाइम पीरियड, उसका राजा का नाम, उसके बाद उनका व्यापारिक संबंध पता चलेगा। और दोस्तों क्या पता चलेगा, मान लीजिए ये मेरा सिक्का है और ये सिक्का यहाँ पर मिला, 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 तो इससे क्या पता चलेगा कि ये जो मेरा मतलब राज्य है ये कहाँ तक फैला हुआ है, ठीक ना। यहाँ तक मतलब यहाँ के लोग भी अगर यही सिक्का यूज़ कर रहा है तो हो सकता है कि यहाँ का जो एरिया है इस शासक का वो इतना बड़ा रहा होगा। जो सिक्के के बारे में आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक ना। उसके बाद दोस्तों निष्कर्ष के रूप में आप लोग क्या लिखेंगे दोस्तों, एक एक चीज हम लोग पुरातात्विक स्रोतों के बारे में देखें। अब दोस्तों आंसर को आप लोग को ख़त्म करना है तो आपको निष्कर्ष लिखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। निष्कर्ष का मतलब क्या होता है, तो इससे क्या परिणाम देखने को मिला, ठीक ना। तो मौर्यकालीन पुरातात्विक स्रोत हमें उस समय के सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक जीवन की गहराई से जानना, जानकारी प्रदान करता है। यानी ये जो एविडेंस है, एविडेंस के माध्यम से उस टाइम का सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन को बहुत ही अच्छा से समझने में मदद करता है। यह स्रोत हमें यह समझने में मदद करता है कि मौर्य काल में भारतीय इतिहास पर कितने गहरा, गहरा प्रभाव डाला और कैसे इंसान आधुनिक भारत की नींव रखी, यानी उस टाइम पीरियड से लेकर के अभी आधुनिक युग तक कैसे हम लोग का विकास हुआ। इन अवशेषों के माध्यम से हमें उस युग के महत्व को समझ सकते हैं और उनकी सांस्कृतिक विरासत को संक्षिप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये टॉपिक पूरा क्लियर हो गया होगा। दोस्तों मैं आप लोग को लाइन बाय लाइन भी पूरा फास्ट तरीके से पढ़ा सकता हूँ, लेकिन इससे आप लोगों को उतना अच्छा से समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं जितना हो सके अपने तरफ से मतलब इजी वे में एक्सप्लेन करने का कोशिश करता हूँ। अगर आप लोग को लगता है कि थोड़ा कम या फिर क्विक माध्यम से आप लोग वीडियो चाहिए या 10 से 15 मिनट का वीडियो, तो अभी आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर हमें, हम लोग को इतना एक्सप्लेन करने की कोई आवश्यकता नहीं, मतलब आप लोग थोड़ा फास्ट करा दीजिए, तो भी कमेंट कीजिएगा। और अगर आप लोग को लगता है कि नहीं सर जैसे आप लोग आप एक्सप्लेन कर रहे हैं वैसे एक्सप्लेन कीजिए, तो वो भी कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।